Friends, today I am starting with sociology lecture series for UPSC optional. ये मेरा पहला video lecture है और ये मेरा फर्स्ट अटेम्प्ट है। इससे पहले मैंने कभी video लेक्चर्स बनाई नहीं है। सो मे बी अगर ये lecture आपको अप टू the mark नहीं लगे तो प्लीज़ फॉरगिव मी, बट मैंने यहाँ पे ट्राई किया है कि sociology को हम सिंपल तरीके से कैसे समझ सकते हैं। So let's begin with it. सबसे पहले we will try to understand the meaning of sociology. Sociology का सिंपल मीनिंग है स्टडी ऑफ सोसाइटी, यानी कि हमें सोसाइटी की स्टडी करनी है सिस्टमेटिक तरीके से। जैसे हम बाकी सब्जेक्ट्स को स्टडी करते हैं वैसे ही हमें सोसाइटी को भी जानना है। सोसाइटी क्या है? It refers to a group of people who live in a definable territory and share the same culture. Example के तौर पे अमेरिकन सोसाइटी एक डिफरेंट सोसाइटी हो गई, इंडियन सोसाइटी हो गई, ब्रिटिश सोसाइटी हो गई, तो ऐसे वेरियस सोसाइटीज़ होती हैं। तो अभी के लिए हमें इतना ही समझना है कि सोसाइटी को जब हम स्टडी करते हैं तो उसे sociology कहते हैं। UPSC में पेपर वन एंड पेपर टू है। सो पेपर वन में हम स्टार्ट करेंगे चैप्टर वन से, sociology the discipline. यहाँ पर तीन सब टॉपिक है, modernity, social change in Europe and emergence of sociology. तो हम एक एक करके इन सभी चैप्टर्स को, इन सभी सब टॉपिक्स को पढ़ेंगे। शुरुआत करते हैं Modernity से। Modernity का मीनिंग है आइडिया ऑफ न्यू थिंकिंग। अब आप सोच रहे हो कि ये न्यू थिंकिंग क्या है, तो अगर आपको पता हो तो हिस्ट्री हमेशा तीन स्टेजेस में डिवाइड होती है, एंशिएंट, मिडिवियल और मॉडर्न। तो ओल्ड यूरोप यानी कि मिडिवियल पीरियड की हम जब बात करें तब यूरोप में डार्क एज था। ये डार्क एज का मतलब है कि यहाँ पर चर्च, पोप इन सब का बोलबाला था और, अ, सारे लोग जो है रिलीजन को बहुत ब्लाइंडली फॉलो करते थे। काफ़ी सारे सोशल लेवल भी थे और ड्रॉट, फेमन ये सारी कंडीशंस भी इस पीरियड में देखने मिली, इसलिए इसको डार्क एज कहा जाता है। बट कहते हैं ना कि कुछ अच्छा, कुछ बुरा होने के बाद कुछ अच्छे की शुरुआत भी होती है। सो इसलिए न्यू एरा आया, रिनाइसा। रेनेसा मीन्स रीबर्थ और रीअवेकनिंग, यानी कि फिर क्या हुआ, थिंकर्स आए, लोगों ने कुछ ना कुछ सोचना स्टार्ट किया लॉजिकली कि ये सब क्या हो रहा है और क्यों हो रहा है। तो इसीलिए जब न्यू सोच आई, और ये सबसे फर्स्ट स्टार्ट हुआ इटली में। इटली में एक थिंकर थे या फिर एक राइटर कह सकते हैं, पेट्रार्क करके। तो इन्होंने स्टार्ट किया इटली में लॉजिकल रीजनिंग, यानी कि लॉजिकल से सोचना, रैशनलिज्म को लाया इन्होंने, और तभी से शुरुआत हुई Modernity की। रेनेसा को अगर हम अच्छे से पढ़ना चाहें तो इसका मतलब है कि यहाँ पर आया put humanism at the centre of all activities. यानी पहले जैसे मैंने आपको कहा कि पोप का बोलबाला चलता था यहाँ पे, यानी कि जो भी प्रिस्ट कहते थे, जो भी रिलीजन कहता वही लोग फॉलो करते थे। बट यहाँ पर उन्होंने कहा कि नहीं, सबसे इम्पोर्टेंट तो ह्यूमन बीइंग है, ये सारा कुछ हो रहा है तो ये सब ह्यूमन बीइंग, इसका मेन हमको जो स्टडी करना है वो ह्यूमन है। ह्यूमन बीइंग रहेगा तभी तो सारी सोसाइटी रहेगी। तो ह्यूमन सेंट्रिक पे सब सोचने लगे और रैशनैलिटी इमर्ज हुई, यानी कि लोगों ने भी ब्लाइंडली फॉलो करना सब बंद कर दिया और क्वेश्चंस आने लगे लोगों के दिमाग में कि कुछ भी हो रहा है तो इसके पीछे रीज़न क्या है।
बहुत सारे थिंकर्स इस टाइम पे आए, रूसो, मॉन्टेस्क्यू, उन्होंने डेवलप किया मॉडर्न पॉलिटिकल आइडियाज़, यानी कि नेशन स्टेट के कंसेप्ट्स वगैरह उन्होंने लाए कि डेमोक्रेसी होना चाहिए। फिर एडम स्मिथ, रिकार्डो आए, उन्होंने न्यू इकोनॉमिक ऑर्डर की बात की। सो ये सारी चीज़ें आई और इसी पीरियड में आई जब ये Modernity थी। तो Modernity, तो Renaissance led to the dawn of Modernity in Europe. तो sociology में अगर हमको पूछा जाए कि Modernity क्या है, तो denotes a specific period in which Europe saw intellectual upheaval, यानी कि यूरोप में जब बहुत सारा ये जब चेंजेस हुआ, जब सब लोग अपने इंटेलेक्चुअल आइडियाज़ यूज़ किए और सारे कुछ चेंजेस होने लगे, तो इस पीरियड को Modernity कहते हैं। Modernity से क्या हुआ, तो सबके आइडियाज़ में डिफ-, लाइक सोच बदलने लगी, तो फ्रीडम की बातें आने लगी लोगों के दिमाग में, फिर इंडिविजुअलिज्म के बारे में सोचने लगे, रैशनलाइज करने लगे, साइंटिफिक और टेक्नोलॉजिकल प्रोग्रेस हुआ, न्यू न्यू कंसेप्ट्स आने लगे और इससे यूरोप में सोशल चेंज आया। तो सोशल चेंज आया और उसके बाद उसके क्या कॉन्सिक्वेंसेस हुए ये हम सेकेंड lecture में पढ़ेंगे। और इसी सोशल चेंज के कारण जन्म हुआ sociology का, यानी कि sociology as a discipline, sociology as a subject. Okay, so I hope यहाँ तक आपको क्लियर रहा होगा। मे बी बहुत सारी मुझसे भी मिस्टेक हो सकती है, सो आप फीडबैक देकर कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताएँ ताकि मैं नेक्स्ट lecture में इम्प्रूव कर सकूँ। Thank you for watching.